एक बार फिर से रित्तिक रोशन बॉलिवुड में टॉप करने जा रहे है। रित्तिक रोशन अपने स्टेंट की थरा हमें बड़ी बड़ी खुशकबडी दे रहे है। बताऊंगा सब इसे पहले वीडियो का लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आप सभी को पता ही होगा कि रित्तिक रोशन की इस साल मच अवड़ेटेट मोवी वायर अप के साथ वार टू आने वाली है। और वायर टू को किस स्केल पर बनाया जा रहा है कहीना कहीं आपको भी ये पता होगा। लेकिन एक और दमा का रित्तिक रोशन इस साल करेंगे वो है क्रिस फोर। जी हाँ आपने सही सुना। क्रिस फोर हमें जल्द ही फ्लोर पर आती दिखने को मिलेंगी। बताया जा रहा है कि रित्तिक रोशन क्रिस फोर के साथ इस साल के एंड तक जुडेंगे और इसकी शूटिंग शरू कर देंगे। कहीना कही ये बात ये न्यूस तो मार्केट में पहले से गुम ही रही थी। लेकिन इतना कंफर्म नहीं था कि आखिर इस मुवी को डारेक्शन कौन देगा और इस मुवी का प्रोडिसर कौन होगा। फाइनली इस मुवी का डारेक्टर फिक्स हो चुका है जी हाँ इस मुवी को डारेक्शन देगे करनमनहत्रा। अगर आप करन मनत्रा को नहीं जानते हो तो आपकी जानकारी के लिए बता दू तो इनके पिछली फिल्म जो उन्होंने डारेक्शन की थी वो थी रणबीर कपूर के साथ संसेरा अब आप ये मुवी का नाम सुनके एक बार तो सन्न हो गए होंगे इस तरह लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू कि बले इस तमसेरा ने बॉक्स अब इस पर अच्छा पपमेस नहीं किया था लेकिन इस मुई के विज्यल और डारेक्शन काफी बढ़िया था तो क्रिश पॉर को परन मनोत्रा डारेक्शन देने वाले है और इनके अलावा इस मुई को प्रोड्यूस खुद रित्तिक रोशन के पापा यानि कि राकेश रोशन करने वाले है लेकिन एक और नाम शोकिंग नाम इस मुई के साथ जुड़ा है वो है सिद्धात आनन जी हाँ राकेश रोशन के साथ सिद्धात आनन भी इस मुई पर पेलसा लगाने वाले है और वो इस मुई को डारेक्शन नहीं लेकिन प्रोड्यूस करेंगे बात करें इस मुवी की कहानी के बारे में तो बताया जा रहा है कि इस बार रित्तिक रोशन अपने परिवार को बचाने के लिए टाइम मशिन का यूज करेंगे मेबी टाइम ट्रेवल की कहानी हमें इस मुवी में देखने को मिलेगी बात करें रित्तिक रोशन के रोल के बारे में तो रित्तिक रोशन हमें इस मुवी में नेगेटिव रोल में देखने को मिलेंगे और मुवी में कई सारे ट्विस्ट एंड टंस देखने को मिलेंगे तक दुसरी कोई कास्ट का नाम कंफर्म नहीं हुआ है लेकिन movie के director और producer का नान confirm है बात करें movie कब तक आ सकती है तो इस साल के end तक movie की shooting स्टार्ट होगी तो 2025 या 25 के end में movie हमें जरूर देखने को मिलेंगी तो आपको क्या लगता है रुतिक रोशन क्रेस पॉर के साथ Bollywood के number one hero बन पाएंगे या नहीं कमेंट पॉक में जरूर चेपकाईएगा और ऐसी कबरों के लिए आपके अपनी तनल पापर बोडियो आपको सब्सक्राइब जरूर कर दिजिएगा थैंके बेर बाएंगे